सु हाई के सब्सक्राइब आज में बताँगा content writing के बारे में और आज मैं आपको यह बताना हूँगा किस तरीके से आप content writing करके जो ही कि आप अगर हम बात करें अपनी blog website पर बहुत यह अच्छे करें ट्राफिक ला सकते हैं कैसे जो ही कि अगर हम बात करें तो उसको अगर हम बात करें अच्छा result मिलेगा 100% मैं आपको बता रहा हूँ कि यह चीज़े करके देखिएगा जो चीज़े मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में और उसको अगर आप फॉलो कर लेतें तो 100% मैं आपको दान रिजल्ट आपको आएगा देखिए गूगल जो है कि अगर हम बात करें बहुत ही बड़ा platform है और बहुत जाता जो ही कि और अर्गनिक ट्राफिक सेंट करने में मदद करता है और हम क्या करते हैं कि और अर्गनिक ट्राफिक नहीं आता है तो हम सोसल मीडिया मार्केटिंग करते हैं इमेल मार्केटिंग करते हैं डिफरेंट इमेल मार्केटिंग करते हैं लेकिन ये सही है आपको करना चाहिए एक्च्छल में करना ही पड़ेगा और इससे क्या होगा थोड़ी बहुत तो ट्राफिक आपको आएगी, जिससे आप कमा सकते हैं, लेकिन अगर वो भी सक्सेज नहीं हो रहा है, ये भी मैथड़ अगर काम नहीं कर रहा है, सोसल मीडिया मार्केटिंग, इमेल मार्केटिंग, या फिर अगर हम बात करें, गूगल में जो अगर हम बात करें, आपकी डोमेन ऑथरिटी है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ती है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज होती है, उससे आपको और ज़्यादा benefit मिलता है, तो इस चीज़ को आपको समझना है, तो आपको यहाँ पर अगर हम बात करें, अगर आपकी organic traffic नहीं आ रही है, तो आप find out करें, कहां पर आप गलती कर रहे हैं, गलती कहीं तो हो रही है, जब भी जो कि organic traffic नहीं आ रही है, अधर्व keyword researching की है, जो एकी article को लिख देते हैं, content लिख देते हैं, तो यह चीज़े नहीं करनी है, पहले ही mistake आपको ध्यान रखना है, कि आप कभी भी article लिखें, तो with keyword लिखें, और keyword को research करें, अगर कोई research भी करता है, मैं आपको तो बहुत सार ऐसे लोग हैं, जो कि keywords को तो research कर लेते है, replace करने का मतलब यह होता है, कि इस तरीके से replace करें, कि user को लगे ही ना कि मैंने keywords पे किसी particular keywords को target किया है, या फिर किसी particular keywords पे मैं काम कर रहा हूं, ठीक है, सामने वाले user को पढ़ते वक्त, read करते वक्त, उस article को ऐसा महसूस ही ना हो, कि यह बंदा keywords implement किया है, फिर keywords को डाला ह FTA की चीज़ को बार-बार repeat किया है, ऐसा कुछ लगे ना, इस चीज़ को आपको समझना है, उसके बाद अगर हम बात करें, तो आप जब भी यहाँ पर अगरमाद के content को लिखते हैं, तो keyword research करें, उसके बाद अच्छे से keyword को replace करें, जितना अच्छे से keyword को replace करेंगे, उतना बेटर result आपको मिलेगा, साथी साथ मैं आपको अदा रहा हूँ, कि जब आप article published करते हैं, तो उस article को instant publish करने के कोशिस करें, instant मतलब instant index कराना है, इससे होगा क्या, बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, आज के date में, article लिखना नहीं चाहते हैं, और सामने वाले blogger को follow करते हैं और देखते हैं कि वो कब वो article published कर रहा है, जब जैसे ही वो article published करता है, तो वो जो कि उसके article copy करके अपने लिए, वहाँ पे use कर देते हैं, और उनका instantly, अगर हम बात करें, index हो जाता है, और आपका index होता नहीं है, मतलब index होने में भी बहुत समय लेता है, तो sometime ऐसा हो रहा है बहुत सार लोग साथ में रहा है, article चोरी भी हो रही है, इस चीच को आप समझेए, तो इससे बचने के लिए आप क्या करेंगे, instant indexing आप वहाँ पे set करेंगे, जिससे होगा क्या कि अगर कोई user आपकी article को चोरी भी करने कोई कर रहा है, तो आपने जैसे publish किया, वो instantly index हो जा उस content को एक सही format में, मतलब ऐसा नहीं कि मतलब आप traffic के लियाद से काम कर रहे हैं, पैसे के लियाद से काम कर रहे हैं, इस मतलब source से काम कर रहे हैं, इस motive से काम कर रहे हैं, ये चीचे नहीं करने हैं, आपको कभी भी ध्यान रखना है कि आप अपने business को आगे ले जाने के motive से काम कर रहे हैं और यहां से पैसे अंकर लेकिने काम नहीं कर रहे हैं यह चीज़ अगर अपने माइंड में फिट करके रखेंगे तो बहुत यह अच्छी तरीक से आप यहां से revenue generate करेंगे लेकिन अगर आप यह सोचेंगे कि मैं कमाने की मोटीफ से हूँ और कमाऊंगा ही मतलब तो यह मतलब थोड़ से critical हो जाता है और हम जो काम उसी प्रकार से करते हैं मतलब जो हमें अच्छी तरीकी से अच्छी quality के article देने चीए वो quality का article नहीं देते हैं और हमारे अंदर जो improvement आने चीए आपको और भी चीज़े सिखनी है और भी चीज़े आपको करनी है उसको और भी implement करना है तो यह सारी चीज़े आप समझ के काम करेंगे तो बहुत ही अच्छा result बिलता है और खासा focus करना है आपके content पे तो दो तीन चीज़े होती है जो keyword replacement होता है वो अच्छे दे से हम replace नहीं करते हैं और यह जो सबसे बड़ी mistake होती है keyword को research नहीं करते हैं यह भी सबसे बड़ी mistake होती है क्योंकि आज के डिट में अगर आप keywords को replay अगर हम बात करें research नहीं करते हैं और direct article लिख देते हैं कई बार होता है यह सारी चीज़ों के लोगों के साथ में कि आप उसे instant index नहीं करा रहे हैं इससे बहुत ज़्यदा impact परता है आपकी blog वे साइट पे इस चीज़ों को आपको ध्यान रखना है जिससे अगर हम बात करें तो आपको maximum traffic आएगी और बहुत अच्छी घासे traffic आप कर सकते हैं और लेंगे तो उतना बेटर होगा और साथी साथ मैं आपको ध्यान रखना है कि बिंग के आपको keywords को research करते रहना है बिच बिच में याहू के according भी आपको keywords को बिच बिच में जोगी हम पर research करते रहना है ऐसा depend नहीं हो जाना है कि सिर्फ और सिर्फ गूगल का ही keyword में research करो ठीक है इससे आप जोगी बहुत बड़ा problem फज जाएंगे अगर आपको बिंग से भी थोड़े बहुत भी traffic आ जाते है तो यह अच्छा revenue जणरेट कर सकते हैं उसके बाद बहुत साए tools आते हैं उसको आप purchase करके आप आगे जा सकते हैं अपनी vlogging career में तो यह वीडियो कैसा लगा आप जो कमेंट करिए हम लेंगे नेक्स ट्रूम बात करेंगे और टिप्स ने टिक्स बारे में तब तक के लिए thanks watching bye bye